जय माता दी। SARASWATI MATHS में आपका स्वागत है। आज जो हम करने जा रहे हैं army gd math test करने जा रहे हैं, जिसमें 15 सवाल गणित के होंगे। शुरू करने से पहले मैं आपको एक जानकारी देना चाहूँगा। अगर आप चाहते हो कि मैं यूट्यूब पर आपको लाइव पढ़ाऊँ तो आपने कमेंट सेक्शन पे यस लिख देना और साथ में टाइमिंग लिख देनी है कि मैं आपको कब पढ़ाऊँ, सुबह, दोपहर या रात को। और हम एक बेस्ट टाइमिंग उठाकर एक घंटा हफ्ते में तीन चार दिन, आ, तीन या चार दिन आपको आराम से मैं पढ़ा सकता हूँ। तो चलो आइए शुरू करते हैं। तो हमारा जो पहला सवाल था आज का ये रहा। तो पहला सवाल बोल रहा है कि if x is equal to one and y is equal to two and z is equal to three, then what will be the value of x cube plus y cube plus z cube minus three x y z. मतलब x का जो मान है वो एक है, y का मान दो है, z का मान तीन है। तो इसमें x और y z की वैल्यू जब हम पुट करेंगे तो इसका जो मान होगा वो कितना होगा। तो बड़ा ही आसान सवाल है दोस्तों, हमें सिर्फ वैल्यू ही पुट करनी है। तो मतलब इसको मैं साफ सुथरा लिख देता हूँ कि x cube plus y cube plus z cube minus three x y z है। तो x की वैल्यू क्या है दोस्तों, वन है, तो मैंने लिखा वन का क्यूब प्लस y की वैल्यू कितनी दोस्तों टू, तो टू का क्यूब आ गया, प्लस z की वैल्यू कितनी थ्री, तो थ्री का क्यूब आ गया, और माइनस थ्री और मल्टीपल में क्या आ गया, x की वैल्यू वन है, y की वैल्यू कितनी टू है और z की वैल्यू क्या थ्री है। तो मतलब बिल्कुल आसान सवाल था दोस्तों, आपको क्या करना था, आपको सिर्फ वैल्यू ही पुट करनी थी आराम से। अब इसको सॉल्व करते हैं। देखो वन का क्या आ जाएगा क्यूब वन, टू का क्यूब क्या आ जाएगा दोस्तों एट, थ्री का क्यूब क्या आ जाएगा दोस्तों ट्वेंटी सेवन माइनस और थ्री वन जो थ्री, थ्री टू जो सिक्स, सिक्स, थ्री जो कितना होता है दोस्तों एटीन, तो कितना आ गया एटीन आ गया। अब प्लस वालों को क्या कर लो दोस्तों, अब प्लस कर लो, तो सताईस में आठ एक कितना होता है नौ, और सताईस में नौ डाले तो कितना होता है दोस्तों छत्तीस, और छत्तीस माइनस कितना आ गया दोस्तों अठारह आ गया, और छत्तीस में से अठारह के कितने बचते हैं दोस्तों अठारह बचते हैं। तो हमारा जो आंसर आ गया वो आ गया दोस्तों सी ऑप्शन, मतलब eighteen is the right answer. समझ आया कि नहीं आया? तो आपको ये सिंपल आस, आसान सा क्वेश्चन था दोस्तों, एक्स और वाई जेड की वैल्यू दी हुई थी आपको, बस आपको सिर्फ वैल्यू पुट करनी थी और आपका आंसर आराम से आ जाना था। अभी देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है कि what is the twenty percent of the fifty plus seventy, मतलब ब्रैकेट में। तो मतलब सीधा सीधा सवाल बोला हुआ है हिंदी में कि बीस परसेंट निकालना है किसका, का निकालना है किसका दोस्तों, पचास प्लस कितना दोस्तों सत्तर ब्रैकेट में। अब बोर्ड मास अप्लाई करते हैं तो बोर्ड मास जब हम अप्लाई करते हैं तो हमें पता है कि सबसे पहले क्या सॉल्व होती है ब्रैकेट, तो ब्रैकेट सॉल्व होती है तो उसको मैं क्या लिख सकता हूँ दोस्तों ट्वेंटी परसेंट का का और ब्रैकेट सॉल्व की तो ये प्लस हो जाएगा, तो ये प्लस हो गया तो कितना आ गया दोस्तों वन ट्वेंटी, तो मैंने लिख दिया वन ट्वेंटी। अब बोला कि इसको सॉल्व करना तो परसेंटेज हटती तो हंड्रेड का आता दोस्तों नीचे, और का का मतलब क्या होता है दोस्तों मल्टीप्लाई, और कितना आ जाएगा दोस्तों वन ट्वेंटी। जीरो से जीरो काटा, जीरो से जीरो काटा, और ट्वेल्व टू जो कितना होता है दोस्तों ट्वेंटी फोर होते हैं। तो अगर एक सौ बीस का अगर मैं बीस परसेंट निकालूंगा तो वो कितना होता है दोस्तों चौबीस होता। तो आंसर कितना आ गया दोस्तों बी, तो B option is the right answer. समझ आया कि नहीं आया? तो बड़ा ही आसान सवाल था दोस्तों। अभी देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है By selling a car for rupees six thousand four hundred a person suffer twenty percent loss. मतलब एक मतलब कोई मतलब दुकानदार है, कोई कोई भी है, अगर वो छः हज़ार चार सौ रुपये में एक कार बेचकर एक व्यक्ति बीस परसेंट नुकसान होता है। अगर किसी वस्तु को अगर मैं छः हज़ार चार सौ रुपये में बेचता हूँ ना, बेचता हूँ तो मुझे बीस परसेंट का नुकसान होता है, तो उसका जो लागत मूल्य होगा कितना होगा? नेचुरल है उसका लागत मूल्य ज़्यादा ही होगा, छः हज़ार चार सौ से ज़्यादा ही होगा, है ना। क्लियर हो गया। उसे नुकसान हुआ तो उसने कम रेट पे बेचा है। तो बेचना क्या होता है दोस्तों? सेलिंग प्राइस होता है। तो मैं लिख देता हूँ बेचना क्या होता है, सेलिंग प्राइस होता है। तो मैंने लिख देता हूँ सेलिंग प्राइस, मतलब हिंदी में बात की जाए तो इसे क्या बोला गया दोस्तों? विक्रय मूल्य बोला गया है ना, विक्रय मूल्य। अब कितने का बेचा? उसे बेचा दोस्तों छः हज़ार चार सौ में बेचा। अब बोला उसका लागत मूल्य कितना होगा, मतलब लागत मूल्य तो आप क्रय मूल्य भी बोल सकते हो, उसको लागत बोल सकते हो, जो मर्जी आप बोलना चाहो, है ना। क्लियर हो गया। अब क्वेश्चन बोल रहा है कि उसे जो हुआ दोस्तों, यहाँ पर जो उसको हुआ वो बीस परसेंट का क्या हुआ दोस्तों, लाभ हुआ, सॉरी नुकसान हुआ। तो बीस परसेंट का क्या हुआ दोस्तों, हानि हुई। बीस परसेंट की क्या हुई दोस्तों, हानि हुई। क्लियर हो गया। अब क्वेश्चन अब सोचे कैसे, अब ये लागत मूल्य निकाले कैसे? तो मैंने बोला है कि कभी भी क्वेश्चन आ जाए तो आपको परसेंटेज दिख जाए तो आपने सोचना भी कैसे दोस्तों, परसेंटेज में सोचना है। तो अब बीस परसेंट की जो उससे हानि हुई तो हानि कौन डिसाइड करता है? वो हमेशा जो डिसाइड करता है वो कॉस्ट प्राइस डिसाइड करता है। क्लियर हो गया। अब कॉस्ट प्राइस डिसाइड करता है तो कॉस्ट प्राइस अपने आप में कितना होगा दोस्तों, हंड्रेड परसेंट होगा। अगर बीस परसेंट की हानि हुई तो मैंने उसे कितने का बेचा होगा दोस्तों, उसे मैंने बेचा होगा वो अस्सी परसेंट में बेचा होगा। समझ आया कि नहीं आया? तो आप देखो आपकी सोच और एग्जामर की सोच क्या होगी दोस्तों, मिल गई। मतलब क्या कि आपका तो ये कितना दोस्तों अस्सी परसेंट है, मतलब जो हानि मतलब बेचा है एग्जामर ने कितने का बेचा दोस्तों, छः हज़ार चार सौ रुपये में बेचा है। लगा पता कि नहीं लगा पता? तो आप आराम से लिख दीजिए कि भाई मेरा तो अस्सी परसेंट है, एग्जामर का कितना दोस्तों छः हज़ार चार सौ है। हमेशा एक परसेंट की वैल्यू निकालो। भाई मेरा तो एक परसेंट है, एग्जामर का कितना दोस्तों छः हज़ार चार सौ बटा कितना आ गया दोस्तों अस्सी आ गया। जीरो से जीरो काटा, एट से काटा कितना आया दोस्तों अस्सी। तो भाई मेरा एक परसेंट एग्जामर का कितना आ गया दोस्तों एट्टी आ गया। अब मेरे से क्या पूछ रहा है, मेरे से पूछ रहा है उसका लागत मूल्य क्या होगा। तो लागत मूल्य कितना दोस्तों सौ परसेंट है, तो मैंने किससे मल्टीप्लाई कर दिया, सौ के साथ मल्टीप्लाई कर दिया, तो कितना आ गया दोस्तों ये आठ हज़ार आ गया। भाई मेरा तो सौ परसेंट है, एग्जामर का कितना दोस्तों आठ हज़ार है, क्योंकि एग्जामर के मुताबिक ही आंसर निकलते। तो मेरा आंसर आ गया दोस्तों option A is the right answer. उसका जो लागत मूल्य होगा वो आठ हज़ार होगा। क्या इसको आप फ्रैक्शन में कर सकते हैं? हाँ बिल्कुल कर सकते थे। अभी यहाँ पे सीधा सीधा दिया दोस्तों हानि, हानि कितना होता है बीस परसेंट। आप बीस परसेंट की फ्रैक्शन बना लीजिए तो एक बटा कितना आ गया दोस्तों पाँच, बीस बटा सौ काटोगे तो एक बटा पाँच। और जब भी किसी परसेंटेज को फ्रैक्शन में बदला जाता है उसी की वैल्यू कहाँ आ जाती है दोस्तों ऊपर। तो आपकी जो हानि आ गई वो कितनी आ गई दोस्तों एक, है ना। एग्री करते हो कि नहीं करते हो? और हानि कौन डिसाइड करता है कॉस्ट प्राइस। कॉस्ट प्राइस कितना आ गया पाँच। तो पाँच रुपये की चीज़ थी, एक हानि हुई तो उसे कितने का बेचा होगा, नेचुरल चार रुपये का बेचा होगा, तो ये आ गया चार। बस आप कंपैरिजन कर दो भाई, अब यहाँ पर चार कंपैरिजन हो जाएगा, आपका चार एग्जामर का कितना छः हज़ार चार सौ, आपका एक एग्जामर का कितना आ जाएगा छः हज़ार चार सौ बटा कितना आ जाएगा चार, चार से काटा कितना आया सोलह सौ, है ना। क्लियर हो गया। और आपसे क्या पूछा कॉस्ट प्राइस, कॉस्ट प्राइस कितना पाँच, तो पाँच से मल्टीप्लाई कर दो तो सोलह सौ मल्टीप्लाई बाई पाँच और सोलह पंजे कितना होते हैं दोस्तों अस्सी, और कितना आ गया दोस्तों आठ हज़ार आ गया। तो भी आंसर कितना आया दोस्तों Option A is the right answer. समझ आया कि नहीं है? अभी देखते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है कि Mohan is five times older than his son, मतलब कि जो मोहन है वो अपने बेटे से पाँच गुना बड़ा है ना, मोहन अपने बेटे से पाँच गुना बड़ा है। आफ्टर फोर ईयर मतलब चार साल के बाद the sum of their ages will be forty four year, पर चार वर्ष के बाद उनकी आयु का जो योग है वो चौंतालीस वर्ष होगा। तो मोहन की वर्तमान आयु क्या होगी? बड़ा ही आसान सवाल है। तो अभी इस क्वेश्चन को करना हो तो आप एक लाइन ले लीजिए और उसमें सीधा लिख दीजिए कि मोहन फाइव टाइम्स है, तो आपने लिख देना फाइव टाइम्स है, पाँच रेशियो एक। तो कौन है पाँच रेशियो एक? एक मोहन आ गया और ये क्या आ गया दोस्तों, सन आ गया। अब आगे क्वेश्चन बोल रहा है चार वर्ष के बाद, तो यहाँ लिख देता हूँ चार वर्ष बाद। मैंने सभी के ऊपर वीडियो बनाई हुई है, आप मतलब प्लेलिस्ट में जाइए, आप SARASWATI MATHS के प्लेलिस्ट में जाइए, आपको army gd पे क्लिक कीजिए, सभी एक एक वीडियो बनाई हुई है बेसिक लेवल की है। अब क्वेश्चन बोल रहा है कि चार वर्ष के बाद क्या हो गया, बोला इनका जो सम है, इनका जो सम है वो कितना दोस्तों, चौंतालीस वर्ष है ना। एग्री करते हो कि नहीं करते हो? अब मैंने बोला है कि कभी भी क्वेश्चन आ जाए आपके सामने, कभी भी क्वेश्चन आए, अब सोचना कहाँ से स्टार्ट करना, आपने हमेशा रेशियो से स्टार्ट करना सोचना। आपके मुताबिक जो मोहन है प्रेजेंट में वो पाँच साल का है, आपके मुताबिक उसका बेटा जो वो कितने साल का है, एक साल का है, ऐसे समझ लो। अब एग्जाम, अब रेशियो को तो मैं अप डाउन नहीं कर सकता क्योंकि रेशियो में अगर मैं मल्टीप्लाई करूंगा, डिवाइड करूंगा, रेशियो क्या हो जाएगी दोस्तों, चेंज हो जाएगी। परंतु अब ये जो ये सम है, ये न्यूमेरिकल वैल्यू जो सम है, मुझे कहाँ लेके आना पड़ेगा, ये प्रेजेंट में लेके आना पड़ेगा। तो आप मुझे बताओ कि चार साल के बाद मोहन भी चार साल बड़ा होगा, उसका बेटा भी चार साल बड़ा होगा ना, क्लियर हो गया। तो अगर इनका जो सम देखे जाए, यहाँ पर इनका सम देखा जाए जो होगा वो कितना होगा, तो चार साल मोहन के कम कर दिए, चार साल उसके बेटे के कम कर दिए, तो यहाँ पर जो सम होगा वो कितना होगा दोस्तों, छत्तीस वर्ष होगा। एग्री करते हो कि नहीं करते हो? सभी के करते हैं, चौंतालीस में चार माइनस करते हैं तो आप बताते हैं कि भाई सम तो प्रेजेंट में चालीस वर्ष होगा। तो कैसे चालीस वर्ष होगा? ऐसा तो है नहीं कि मोहन ही चार वर्ष बड़ा होगा, उसका बेटा तो बड़ा नहीं होगा, कि माता रानी का आशीर्वाद हो, ऐसा तो होता नहीं है। हमेशा जो उसकी जो आयु है वो बराबर बढ़ती है और बराबर घटती है, याद रखना, ठीक है। तो सम दोनों का चार चार घटा तो सम यहाँ पर कितना होगा, छत्तीस वर्ष होगा। समझ आ गया कि नहीं आ गया? तो आपके मुताबिक जो सम है यहाँ पर कितना दोस्तों, छः है, क्योंकि पाँच मोहन है तो छः है, बस आपका छः, एग्जामर का सम कितना दोस्तों, छत्तीस वर्ष, बस आराम से लिख दीजिए। हमेशा एक की वैल्यू निकालो भाई, मेरा एक एग्जामर का कितना आ गया दोस्तों, छत्तीस बटा कितना आ गया, छः, छः से काटा कितना है, छः वर्ष, मतलब मेरा एक एग्जामर का कितना आ गया दोस्तों, छः वर्ष। अब मेरे से क्या पूछ रहा है, मेरे से पूछ रहा है मोहन के वर्तमान में, मोहन मेरे मुताबिक वर्तमान में कितना दोस्तों, पाँच, तो भाई मेरा तो पाँच है, एग्जामर का कितना आ गया, छः पंजे कितना होता है, तीस, तो एग्जामर के मुताबिक वो कितने वर्ष का दोस्तों, तीस वर्ष का है। तो मतलब option B is the right answer. मैं हमेशा यही समझाने की कोशिश करता हूँ कि एग्जाम में आपको बड़े तरीके से क्वेश्चन आएंगे, तो याद रखना कोई भी क्वेश्चन आएगा पहले अपने तरीके से सोचना।
जैसे ही आप अपने तरीके से सोच पाते हैं तो जैसे ही कुछ भी न्यूमेरिकल वैल्यू दी होगी उसके साथ आप कंपैरिजन कर लोगे, जैसे ही आपका कंपैरिजन हो जाएगा तो आपका आंसर जरूर आ जाएगा। समझ आया कि नहीं आया? अभी देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है कि one upon five comma three upon seven comma six upon eleven comma ten upon nineteen, what is the next. अब नेक्स्ट क्या होगा? तो सामने दिख रहा है कि अगर ये सॉल्व किया होगा तो ऐसा तो मुझे, मुझे तो ऐसा लग रहा है कि जो ऊपर वाला होता अंश होता है ना, ऊपर वाला क्या होता है दोस्तों, अंश होता है, और नीचे वाला क्या होता है, हर, डिनोमिनेटर, ऊपर वाला न्यूमिनेटर अंश और नीचे वाला डिनोमिनेटर हर होता है। तो यहाँ पर न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर के साथ ही इन्होंने क्या दोस्तों खेलने की कोशिश की है। तो देखते हैं अभी देखो वन के बाद क्या बना दोस्तों, थ्री बना, तो प्लस के किए टू किए, और थ्री के बाद क्या बना दोस्तों, सिक्स बना, तो प्लस थ्री किए ना, सिक्स के बाद क्या बना दोस्तों, टेन बना, तो कितने फोर किए। नीचे के किए देखते हैं, फाइव के बाद कितना बना दोस्तों, टू प्लस किए तो कितना बने सेवन, फिर सेवन के बाद क्या प्लस फोर किए तो इलेवन, और इलेवन में प्लस एट किए तो कितना आ गया नाइनटीन आ गया। तो मतलब ऊपर और पैटर्न चला हुआ है इस न्यूमेरिकल वैल्यू, मतलब इस नंबर सीरीज का नीचे कुछ और पैटर्न चला हुआ है। समझ आया कि नहीं आया? तो नेचुरल ऊपर में क्या होना आगे प्लस फाइव होना, तो ये कितना हो जाने हैं पंद्रह हो जाने। समझ आया कि नहीं आया? अब ये प्लस एट है तो मतलब डबल हो रहे हैं, टू का फोर, फोर का एट, एट का डबल किया कितना सोलह, तो नाइनटीन में जब हमें सिक्सटीन डालूंगा तो वो कितना हो जाएगा दोस्तों पैंतीस हो जाएंगे। तो मेरा जो आंसर आ जाएगा वो आ जाएगा दोस्तों पंद्रह बटा पैंतीस आ जाएगा, मतलब option D is the right answer. समझ आया कि नहीं आया? तो इस क्वेश्चन को आपको ऐसे क्रैक करना था। अभी देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है population of the town, population of the town six thousand, मतलब sorry sixty four thousand with an annual increase of दस percent and what will be the population of the end of the three year. बड़ा ही आसान सवाल है दोस्तों। एक शहर की जो जनसंख्या है वो चौंसठ हज़ार है दोस्तों, और बोला कि दस परसेंट वार्षिक दर के साथ, मतलब हर साल वो दस परसेंट बढ़ती है, तो हर साल दस परसेंट बढ़ती है तो तीन वर्ष के बाद उसकी जनसंख्या क्या होगी। तो सामने दिख रहा है एक पैटर्न वाला फॉलो हो रहा है दोस्तों। कैसे देखो समझते हैं आप, देखो तो अभी देखो मान लो कि अभी दो हज़ार बीस चला हुआ है, तो दो हज़ार बीस चला हुआ है, तो दो हज़ार बीस में क्या हुआ कि उसकी जो हर साल बोले दस परसेंट बढ़ती है, तो दस साल दस परसेंट बढ़ती है तो यहाँ के लिए चलेगा दो हज़ार इक्कीस, यहाँ से आगे बढ़ी तो कितना आ गया दोस्तों दो हज़ार कितना आ गया बाईस, यहाँ से कितना आ गया आ गया दो हज़ार तेईस, मतलब वो दो हज़ार तेईस की हमसे न्यूमेरिकल वैल्यू पूछ रहा है। दो हज़ार बीस की हमें न्यूमेरिकल वैल्यू दी है, वो कितनी दी है चौंसठ हज़ार दी, ये न्यूमेरिकल वैल्यू दी एग्जामर की। सोचना हमें तो अपने तरीके से है। देखो एग्जामर बोल रहा है कि हर साल दस परसेंट बढ़ती है, तो यहाँ भी दस परसेंट बढ़ी, यहाँ भी दस परसेंट बढ़ी, कुछ अलग दिया होता तो हम अलग, अलग लिख देते। तो हर साल कितनी बढ़ी दोस्तों दस परसेंट बढ़ी। अब इस क्वेश्चन को क्रैक करना है तो अब मुझे पता है कि एक पैटर्न फॉलो हो रहा है कि नहीं हो रहा दोस्तों, बिल्कुल हो रहा है, क्योंकि हर साल वो दस परसेंट बढ़ रही है, तो मतलब दो हज़ार तेईस की वैल्यू पूछ रहा है। और क्वेश्चन मुझे पता है कि कैसे क्रैक होता है, पहले अपने तरीके से सोचना पड़ता है। तो मुझे बताओ दो हज़ार में जो जनसंख्या होगी वो अपने आप में कितनी होगी, सौ परसेंट होगी, तो ये कितनी हो जाएगी, एक सौ दस परसेंट हो जाएगी, है ना। वैसे ही सेम टू सेम 2021 से 2022 होगी तो वो कितनी बढ़ेगी, वो भी अपने आप में 100 परसेंट होगी, तो कितनी हो जाएगी, 110 परसेंट हो जाएगी। तो तीसरे साल भी क्या हो जाएगी दोस्तों, 100 परसेंट हो जाएगी, और तीसरे साल भी कितनी बढ़ेगी, 110। अब मल्टीप्लाई करना थोड़ा टफ होता है, इसकी रेशियो बना लेते हैं, परसेंट से परसेंट काटा, जीरो से जीरो काटा, तो कितना आ गया, 10 से 11। अब इतना ये बार बार लिखना नहीं होता, इतना मैं सजा रहा हूँ आपको, ये सारा दिमाग में हो जाता दोस्तों। अब आपको पता है कि तीन साल ये प्रोसेस चली हुई तो इसको एक सूत्र में बांधना पड़ेगा। तो एक सूत्र में कैसे बांधते हैं, तो 10 से कितना हो गया 11, पहले साल, दूसरे साल भी 10 से 11 और तीसरे साल भी 10 से 11। जैसे पेपर में आ जाएगा तो आपको ये डायग्राम नहीं बनाना, आपको सीधा सीधा ये डायरेक्ट ये लिखना है दोस्तों। तो परसेंटेज का मैंने, परसेंटेज के ऊपर मैंने आठ वीडियो बनाई, पूरी बेसिक लेवल की बनाई हुई। अगर वो आठ वीडियो अगर आप देख लोगे ना, मैं बोलता हूँ आपको आधा मैथ क्लियर हो जाएगा। अब इसको मल्टीप्लाई कर दिए तो कितना आ गया 1000, इसको मल्टीप्लाई कर दिया 1331 आ गया। तो मतलब ये वाली जो वैल्यू आ गई मेरे मुताबिक 2020 आ गया, क्लियर हो गया। और ये जो मेरी वैल्यू आ गई ये क्या आ गया दोस्तों, 2023 आ गया। मतलब क्या, मेरे मुताबिक 2020 में कितने ही दोस्तों, दो सौ, सॉरी 2020 में मेरे मुताबिक कितनी हज़ार जनसंख्या थी। और जैसे 2023 लगा तो मेरी जो जनसंख्या होगी वो 1331 होगी, क्योंकि मैंने एक सूत्र में बांध कर अपने तरीके से सोच लिया। तो बस मेरे मुताबिक तो कुछ होगा नहीं, बस कंपैरिजन करो भाई। भाई मेरा तो हज़ार है, एग्जामर का कितना दोस्तों चौंसठ हज़ार है, समझ आया कि नहीं है। हमेशा एक वैल्यू निकालो भाई, मेरा एक एग्जामर का कितना दोस्तों चौंसठ हज़ार बट्टा कितना आ गया दोस्तों, हज़ार आ गया, तीन जीरो से तीन जीरो कटी, मतलब मेरा जो एक वैल्यू आ रही है एग्जामर का चौंसठ आ रहा, चौंसठ गुना, तो मेरी जो दो हज़ार तेईस में वैल्यू आ रही है वो कितना है एक हज़ार तीन सौ इकतीस आ रही है। एग्जामर के कितने आएगी दोस्तों चौंसठ मल्टीप्लाई बाई एक हज़ार तीन सौ इकतीस आ जाएगी। अब इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो zero six eighteen one eighteen nineteen one कितना आ गया सेवन, फोर से किया कितना आ गया four twelve one twelve thirteen one four कितना आ गया दोस्तों फाइव। मैं अपने तरीके से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, आप अपने तरीके से कर लेना। तो इलेवन वन टेन फिफ्टीन और कितना वन एट आ गया। तो मतलब कितनी थी उसकी 2023 में जो जनसंख्या वो कितनी हो जाएगी दोस्तों 85,184 हो जाएगी। तो सामने दिख रहा है दोस्तों option B is the right answer. समझ आया कि नहीं आया? तो इस क्वेश्चन को आपको ऐसे क्रैक करना था। अभी देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है। तो सेवन्थ क्वेश्चन बोल रहा है the H C F, the H C F of, H C F मतलब होता है महत्व, महसब, आपको पता ही होगा ना, ठीक है। अब महसब निकालना है किसका दोस्तों, चार सौ छिहत्तर का, एक हज़ार तीन सौ छियासी का, एक हज़ार दो सौ छियालीस का आपको महसब निकालना है, एच सी एफ निकालना है। अब एच सी एफ कैसे निकालते हैं, या तो आप इसका अलग से एलसीएम लीजिए, इसका अलग से एलसीएम लीजिए, इसका अलग से एलसीएम लीजिए। चलो मैं लेके बता देता हूँ। अगर आप निकालते हो तो आप ऐसे निकालते हो, दो से डिवाइड किए दो, और मसब का मतलब एच सी एफ का जो मतलब होता है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, फिर आप कॉमन देखते हो, है ना, क्लियर हो गया। इसको टू से गया, देखो टू वन या टू नाइनटीन से गया, अब नाइनटीन किससे जाता है, थ्री से जाता नहीं, सेवनटीन से चला जाता, सेवनटीन सेवन जा, और कितना आ गया दोस्तों सेवन से कट गया। वैसे ही आपने देखो तीन सौ छियासी आ गया, टू से गया कितना आ गया, टू से गया सिक्सटीन ट्वेल्व नाइनटीन, और ये कितना आ गया दोस्तों थ्री आ गया, और टू से गया कितना आ गया थ्री आ गया, टू से गया टू फोर जा एट वन, है ना, टू से ही तो जाता नहीं दोस्तों, मैं टू से काटने लग पड़ा, ये थ्री से जाता, थ्री से काटा टू थ्री वन आ गया। अब ये कि सेवन से चला जाता, हाँ सेवन से चला जाता, सेवन थ्री जा twenty one, two seven three जा ट्वेंटी वन, ये थ्री से चला जाता, हाँ चला जाता है। फिर इलेवन से ऐसे काटते हो ना, फिर आपने ये दो सौ छत्तालीस दो से काटा, कितना आया दोस्तों छः दो तीन आया, ये टू से चला जाएगा, टू से तो जाएगा नहीं, क्या थ्री से जाएगा ये, तो देख लेते थ्री से भी नहीं जाएगा, सेवन से देख लेते हैं, सेवन से जाएगा ये, सेवन से हाँ जा सकता है, सेवन से जा सकता है ये, सेवन सेवन एट या फिफ्टी सिक्स कितना आएगा सिक्स, हाँ सेवन से चला जाएगा, सेवन एट या फिफ्टी सिक्स, सिक्स आ गया, सेवन नाइन जा सिक्सटी थ्री, और ये, ये एटी नाइन किससे जाएगा, Eighty nine, eighty nine, seventeen, eighty nine तो चलो एटी नाइन से ही जाएगा, तो ये आ गया। अब आप, आप क्या देखते हो दोस्तों, आप, आप जो देखते हो कॉमन देखते हो कि इसमें कॉमन क्या आ रहा है, तो सामने दिख रहा है जो कॉमन आ रहा है वो क्या आ रहा है, एक तो टू आ रहा है, देखो ये एक तो टू कॉमन आ रहा है, और क्या आ रहा है दोस्तों एक सेवन कॉमन आ रहा है, तो मतलब टू और सेवन दो कॉमन आए, तो जो मल्टीप्लाई किया तो मेरा जो इनका जो एच सी एफ आएगा कॉमन आएगा तीनों का, वो कितना आएगा दोस्तों फोर्टीन आएगा। तो मेरा आंसर जो आना है वो क्या आना दोस्तों फोर्टीन आना। अब आपको ये अलग अलग एल सी एम करने हैं, आपको सेवनटीन से भी काटना पड़ना है, सेवन से भी काटना पड़ा है, तो ऐसे ऐसे अलग कर सकते हैं। क्या इसको आप डायरेक्ट कर सकते थे, क्या इसको आप डायरेक्ट कर सकते थे? अब ये कभी भी ऐसा क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाए, जैसे बीच में प्राइम नंबर भी हो सकते हैं, तो कोई थर्टी वन से भी कटेगा, कोई थर्टी टू से भी कटेगा, सॉरी प्राइम नंबर थर्टी वन हो गया, फोर्टी थ्री से भी कर सकता है, तो इतना टेबल पता नहीं होंगे ना। तो ऐसे क्वेश्चन आपको फंस जाए तो उन क्वेश्चनों को आपको करना कैसे वो देखते हैं। अभी देखो कभी भी आपको ऐसे पता करना हो, तीन का आ जाए चार का आ जाए, कभी पता करना सबसे बड़ा हो ना, जो भी सबसे बड़ी जो वैल्यू उसको लिख लीजिए, और उससे छोटी जो भी वैल्यू हो उसे ऐसे लिख लीजिए, बस आपने डिवाइड करना है, जब तक डिवाइड करता जाना तब तक कंप्लीटली कट ना जाए। अब ये काटा तो वन जा कितना होता है दोस्तों बारह सौ चौतालीस होते हैं, काटा कितना आ गया दोस्तों जीरो फोर कितना आ गया एक सौ चालीस, फिर एक सौ चालीस जो भी बचा रिमाइंडर और जिससे भाग किया उसको लिख लो, तब तक ऐसे काटते जाना है तब तक प्रॉपर ना कट जाए। अब एक सौ चालीस को किससे मल्टीप्लाई करूँ, इसके आसपास पहुँच जाऊँ, आठ से मल्टीप्लाई करके देखूँ तो बत्तीस तीन कितना आ गया दोस्तों ग्यारह सौ बीस हो गया। तो अगर मैं नौ से करता हूँ तो ज़्यादा हो जाएगा, तो आठ से ये कट गया तो कितना आ गया दोस्तों ग्यारह सौ बीस आ गया। आपने डिवाइड करते हुए जाना देखो तो कितना आ गया एक सौ छब्बीस, एक सौ छब्बीस को आप किससे डिवाइड करना है, जो जिससे एक सौ चालीस आ गया तो एक सौ छब्बीस एक सौ छब्बीस कितना आ गया दोस्तों, तो ये आ गया दोस्तों चौदह, और चौदह किससे कटता है तो यहाँ आ जाएगा एक सौ छब्बीस, और चौदह अट्ठे कितने होते हैं सॉरी चौदह नौ कितने होते हैं दोस्तों, एक सौ छब्बीस होते हैं। तो ये चौदह ने इसको प्रॉपर काट दिया, तो हमारा जो एच सी एफ आ गया, इन दोनों का जो एच सी एफ आ गया, कॉमन आ गया, वो क्या आ गया दोस्तों, फोर्टीन आ गया। परंतु जैसे आपने ऐसे नहीं मान लेना कि यही आपका आंसर आ गया, तो आपने क्रॉस चेक करना है जो जो बचा होगा। अब बचा क्या दोस्तों, चार सौ छहत्तर बचा है, तो आपने क्रॉस चेक करना है कि या, या चौदह इसको प्रॉपर काट देता, अगर प्रॉपर काट देता तो हमारा जो तीनों का एच सी एफ होगा वो चौदह होगा, अगर नहीं काट पाता तो वही प्रोसेस जो यहाँ पर जो प्रोसेस लगाई वही प्रोसेस स्टार्ट कर लेनी, जो भी आखिर में जो नंबर आएगा जो प्रॉपर काट देगा वही आपका एच सी एफ होगा। तो फोर्टीन थ्री जा कितना होते हैं दोस्तों, फोर्टी टू होते हैं, कितना आ गया, फिफ्टी सिक्स आ गया। फोर्टीन फोर जा कितना होते हैं, फिफ्टी सिक्स होते हैं, तो फोर्टीन ने इसको प्रॉपर काट दिया, तो हमारा जो एच सी एफ आ गया वो कितना आ गया दोस्तों, फोर्टीन आ गया। समझ आया कि नहीं आया? तो इस क्वेश्चन को आपको ऐसे क्रैक करना था। अभी देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है if A ratio B is equal to six ratio seven and B ratio C is equal to eight ratio nine. तो बड़ा ही आसान सवाल है दोस्तों, रेशियो का सवाल है। और army gd की प्लेलिस्ट में जाइए, SARASWATI MATHS में army gd की प्लेलिस्ट में जाइए, सारी ही वीडियोस मैंने डाली हुई है हर चैप्टर की, पूरा बेसिक तरीके से आपको समझाया। कभी भी ऐसा जाए तो देखो बी दो बार रिपीट हो रहा है, तो इसको ऐसे लिख लीजिए ए रेशियो बी की तरह दिए सिक्स रेशियो सेवन। अब बी की वैल्यू फिर से दिए तो उसके नीचे लिख दीजिए और सी के नीचे क्या आ जाएगी, सी की वैल्यू आ जाएगी। तो सात वाला क्या ले लीजिए सेवन और सात वाला क्या ले लीजिए एट ले लीजिए। तो एट सिक्स जब मल्टीप्लाई कीजिए कितना आ गया फोर्टी एट, एट सेवन जब कितना होते हैं फिफ्टी सिक्स और नाइन सेवन जब कितना होते हैं सिक्सटी थ्री होते हैं। तो परंतु आपसे जो पूछा वो ए रेशियो सी पूछा, तो ए की वैल्यू क्या आ गई आपकी फोर्टी एट आ गई और सी की वैल्यू कितनी आ गई सिक्सटी थ्री आ गई। अगर ये कटते तो काटो, नहीं कटते तो मत काटो, ये थ्री से कट जा रहे हैं तो कितना आ गया सोलह, ये थ्री से काटा कितना इक्कीस आ गया। तो ए रेशियो सी कितना आ गया दोस्तों सोलह रेशियो कितना आ गया दोस्तों इक्कीस आ गया। लगा पता कि नहीं लगा पता, बड़ा ही आसान सवाल था। A ratio B, B ratio C को आपने एक सूत्र में बांधा, एक, एक लाइन में ले आए उस इक्वेशन को, और उसके बाद आपको पता रेशियो में आकर आप मल्टीप्लाई करो डिवाइड करो, रेशियो क्या रहती है सेम रहती है। तो उसके बाद मैंने इसको डिवाइड कर दिया तो मेरी रेशियो जो बन गई वो सिक्सटीन रेशियो ट्वेंटी वन बन गई। समझ आया कि नहीं आया? अभी देखते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है if 17% of the certain number of the mangoes is 1360 and what is the number of the mangoes. अच्छा मुझे बताओ जो नंबर ऑफ the मतलब आमों की संख्या क्या होगी यदि आमों की एक निश्चित राशि का सत्तर मतलब सतारह परसेंट एक हजार तीन सौ साठ है, तो मतलब आप मुझे बताओ जो कुल आम होंगे, जो कुल आम हमसे पूछ रहा है, तो मेरे मुताबिक जो कुल आम होंगे वो अपने आप में कितने परसेंट होंगे दोस्तों, सौ परसेंट होंगे। अब बोल रहे हैं कि निश्चित राशि का सत्रह परसेंट, अगर सौ परसेंट का सत्रह परसेंट लो तो एग्जामर के मुताबिक कितना दोस्तों एक हज़ार तीन सौ साठ है। तो हमसे पूछ रहा है कि सौ परसेंट की वैल्यू, नेचुरल जो कुल आम होंगे सौ परसेंट ही होंगे, तो सौ परसेंट की वो हमसे वैल्यू पूछ रहा है। तो सामने दिख रहा है कि हमें सत्रह परसेंट की वैल्यू दी है, तो हमेशा एक परसेंट की वैल्यू आराम से निकाल लीजिए। तो एक परसेंट की वैल्यू निकालेंगे तो सतारह कहाँ जाएगा नीचे, सतारह से काटा कितना सतारह आठ एक सौ छत्तीस और जीरो। हो सके ना तो टेबल ट्वेंटी तक के टेबल ना अपने अच्छे कर लो, ट्वेंटी तक अगर आपके टेबल अच्छे हो गए ना, मेरे से लिख के ले लो, आपका मैथ अच्छा हो जाएगा। तो हमसे क्या पूछ रहा है कुल आम पूछ रहा है, मतलब सौ परसेंट की वैल्यू पूछ रहा है, तो मैंने सौ के साथ मल्टीप्लाई कर दिया, दो जीरो और एक्स्ट्रा आ गए। तो मतलब एग्जामर के मुताबिक जो कुल आम है वो कितना है दोस्तों आठ हज़ार है। समझ आया कि नहीं आया? तो इस क्वेश्चन को आपको ऐसे करेक्ट करना था। अभी देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है फैक्टराइजेशन, मतलब आपको फैक्टराइजेशन करनी है, इनके फैक्टर बताने हैं। तो ये कितना आ गया दोस्तों एक्स स्क्वायर, इसका भी मैंने चैप्टर बनाया हुआ है, शॉर्ट ट्रिक तरीके से मैंने इसको समझाने की कोशिश की हुई है। तो कभी भी आपको इसके वेरिएबल निकालने, दो वेरिएबल आएंगे, एक्स की दो वैल्यू आएंगी, वो कैसे आएंगी दोस्तों, वो हम क्वाड्रेटिक इक्वेशन का क्वेश्चन है, द्विघात समीकरण बोलते हैं। तो ये कैसे होगा दोस्तों, अब देखो मैंने क्या बोला हो कि कभी भी जो आगे हो उससे मल्टीप्लाई करवा लीजिए। तो ये फोर्टीन सिक्स जा कितना होता है दोस्तों, फोर्टी सिक्स जा होते हैं एट्टी फोर, तो कितना आ गया दोस्तों एट्टी फोर आ गए। तो अब आपने करना क्या है, अब आपने दो वेरिएबल, दो वेरिएबल ऐसे चुनने हैं कि जिनको मैं मल्टीप्लाई करूं। पहली जो नज़र आपकी यहाँ जानी चाहिए, दो वेरिएबल ऐसे चुन ले जिनको मैं मल्टीप्लाई करूं तो 84 बनने चाहिए, जिनको मैं मल्टीप्लाई करूं तो 84 बनने चाहिए, और दूसरी नज़र आपकी यहाँ जानी चाहिए और उनको मैं अगर माइनस करूं तो तीसरी जगह ये बनी, तीसरी नज़र आपकी यहाँ जानी चाहिए, उनको मैं माइनस करूँ तो कितना आना चाहिए, 25 आना चाहिए। तो अब 84 का अगर मैं एलसीएम लूँ तो 2 से काटा कितना आया 42, 2 से काटा कितना आया 21, टू से काटा, सॉरी थ्री से काटा कितना आया सेवन, और सेवन से काटा कितना आया वन आया। अब मुझे दो वेरिएबल ऐसे चुनने हैं जिनको मैं मल्टीप्लाई करूँ तो 84 बनते हैं, और दूसरी नज़र मेरी यहाँ जानी चाहिए, उनको मैं माइनस करूँ तो थर्ड नज़र मेरी यहाँ जानी चाहिए, तो उनको मैं माइनस करूँ 25 बनते हैं। तो कैसे बन सकते हैं, देखो यहाँ से दो वेरिएबल बनाते हैं, सेवन टू जा फोर्टीन, फोर्टीन टू जा ट्वेंटी एट, क्योंकि मुझे तो दिख रहे हैं तो ये आपको प्रैक्टिस से ही आएगा। ट्वेंटी एट को अगर मैं थ्री से मल्टीप्लाई कर दूँ तो कितना बनते हैं, चौरासी बनेंगे, ये तो आपको पता ही है। अगर इनको मैं माइनस करूँ तो 25 बनते, तो मुझे दो वेरिएबल पता लग गया, तो दो, दो वेरिएबल मुझे पता लग गए, वो आ गए दोस्तों 28 और क्या आ गया दोस्तों 3 आ गए। समझ आया कि नहीं आया? अब चौथी नज़र आपकी क्या जानी चाहिए यहाँ पर, यहाँ पर क्या दोस्तों माइनस का है, तो दो वेरिएबल है जो माइनस हो रहे हैं, तो यहाँ पर साइन माइनस का, तो बड़े वाला क्या आ जाएगा माइनस का, और छोटे वाला क्या आ जाएगा प्लस में, क्योंकि प्लस माइनस क्या होता है दोस्तों माइनस होता है। समझ आया कि नहीं आया? परंतु आपका आंसर ये नहीं आया। अब ये तो चौरासी के वेरिएबल आपको तो फोर्टीन के निकालने हैं, तो जाते जाते जिससे मल्टीप्लाई किया जाते जाते उससे डिवाइड कर दीजिए। तो टू से काटा कितना आया दोस्तों, ये आ गया फोर्टीन अपॉन थ्री, और ये थ्री से काटा कितना है वन बाई टू। तो पर आंसर ये नहीं आया, तो बस इसका उल्टा करना, उल्टा किए तो फोर्टीन अपॉन थ्री आ गया, और ये क्या है माइनस के हो जाएंगे, तो माइनस के वन बाई टू। तो आपका जो आंसर आ गया option A is the right answer. समझ आया कि नहीं आया? तो इस क्वेश्चन को आपको ऐसे क्रैक करना था। अभी देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है the length, the length of the rectangle is four centimetre more than the breadth, मतलब एक आयत की जो लंबाई है चौड़ाई से चौदह सेंटीमीटर अधिक है। तो should the length and breadth increase by three centimetre, अगर मैं लेंथ भी तीन सेंटीमीटर बढ़ा दूं और ब्रेथ भी तीन सेंटीमीटर बढ़ा दूं तो एरिया इंक्रीज, जो मेरा एरिया है वो इंक्रीज हो जाता है एट्टी वन स्क्वायर सेंटीमीटर हो जाता है। तो what is the length of the breadth of the rectangle. अगर इसको मैं सिंपल वे में समझाना चाहूँ तो मैं ऐसे समझाना चाहूंगा आपको, ये क्या आपकी लेंथ है, तो आपकी जो ये साथ वाली क्या होगी दोस्तों ब्रेथ होगी, है ना, एग्री करते हो? अब आपकी जो लेंथ है मान लेते हैं कि x है, अगर और x है, मान लेते हैं कि x है, ऐसे थोड़ा प्रैक्टिकली समझते हैं x है, तो आपकी जो ब्रेथ है वो चार सेंटीमीटर ज़्यादा, तो वो कितनी होगी दोस्तों, x plus four होगी। समझ आया कि नहीं आया, है ना, क्लियर हो गया कि नहीं हो गया। अब आगे क्वेश्चन बोल रहा है कि ये क्या दोस्तों एरिया है, अगर मैं अपनी जो लेंथ है वो तीन सेंटीमीटर बढ़ा दूं, इसको मैं तीन सेंटीमीटर बढ़ा दूं तो ये कितना हो जाएगा एक्स प्लस थ्री, और जो ब्रेथ है वो भी तीन सेंटीमीटर बढ़ गई तो तीन और जुड़ गए तो कितना हो गया चार तीन कितने होते सात, तो हमारी ब्रेथ इतनी बढ़ गई। तो ये जो एरिया आया, तो ये वाला जो एरिया है, ये वाला जो एरिया आएगा तो नेचुरली ये वाला जो एरिया वो क्या आएगा, ज़्यादा आएगा, तो वो कितना ज़्यादा आ रहा है दोस्तों, एट्टी वन ज़्यादा आ रहा है, स्क्वायर सेंटीमीटर आ रहा है। समझ आया कि नहीं आया, तो इतना ज़्यादा आ रहा है। तो हमसे क्या पूछ रहा है, हमसे यही पूछ रहा है कि लंबाई और चौड़ाई क्या होगी। तो दोनों दिए, देखो लंबाई और चौड़ाई क्या होगी। तो देखो आप इसको सॉल्व करने जाओगे तो हाँ सॉल्व तो कर सकते हो आप आराम से, इसको सॉल्व करोगे तो आपका आंसर तो आ ही जाएगा, पर देखते ही इसका आंसर दिख रहा है दोस्तों, कैसे लेंथ और ब्रेथ दी हुई है, तो इनका जो अंतर है वो कितना दोस्तों चार है, यहाँ पर दिया उनका जो अंतर है वो चार है, पर यहाँ देखो पंद्रह या दस है तो इनका अंतर तो पांच है, तो ये पहला ऑप्शन तो होगा नहीं, या सोलह या नौ है ना, तो इनका अंतर क्या है दोस्तों चार नहीं है, तो ये तो आंसर होगा नहीं। ये कितना दोस्तों दस है, ये पाँच, इनका अंतर भी पाँच है, तो ये ऑप्शन होगा नहीं, तो हमारा ऑप्शन क्या होगा दोस्तों नन ऑफ this, इनमें से कोई भी नहीं, हमारा आंसर कुछ और है। तो अभी आप देखना चाहोगे कि अगर आपको यहाँ ऑप्शन में जिनका डिफरेंस चार आ जाता, दोनों का ऑप्शन चार चार आ जाता, तो कौन सा आंसर होता वो कैसे पता लगाते, तो इसको मैं समझाने की कोशिश करता हूँ। अब देखो ये क्वेश्चन तो आपको समझ आ गया होगा, अब इसको थोड़ा लंबे से मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ कि उसका आंसर क्या होगा। देखो अगर पहले का जो एरिया है उसको निकालता हूँ तो एरिया का होता लेंथ इनटू ब्रेथ, तो इसको मल्टीप्लाई कर देता तो एक्स प्लस कितना हो जाता दोस्तों, ये मल्टीप्लाई कर दिया ना, क्लियर हो गया कि नहीं हो गया। तो इसको अगर मैं मल्टीप्लाई कर देता इसका एरिया क्या आता दोस्तों, ज़्यादा आता, तो इसको मैंने मल्टीप्लाई कर दिया, है ना, क्लियर हो गया। तो इसका जो एरिया है, इसका जो इसका जो एरिया है वो ज़्यादा है किससे, इससे ज़्यादा है, कितना ज़्यादा दोस्तों 81 ज़्यादा, तो ऐसे 81 हो जाता। तो बस इसको सॉल्व करूंगा तो कितना आ जाएगा दोस्तों, एक्स एक्स कितना हो जाएगा दोस्तों, एक्स स्क्वायर, और एक्स इससे भी मल्टीप्लाई हो गया तो कितना हो गया दोस्तों, प्लस के कितना हो गया सेवन एक्स, थ्री इससे मल्टीप्लाई हुआ तो कितना हो गया प्लस के क्या हो गया थ्री एक्स, और थ्री इससे भी मल्टीप्लाई हो गया तो प्लस के कितना आ गया ट्वेंटी वन, और माइनस एक्स इससे हो गया तो कितना आ गया एक्स स्क्वायर, और प्लस माइनस के तो माइनस के कितना आ गया दोस्तों four x is equal to eighty one, ये माइनस का ये प्लस का, तो ये अब ये एक्स एक्स वाले एक तरफ कर लो, देखो ये माइनस के एक्स ये प्लस के तो एक्स बचा है, तो ये आप कर लेना खुद, ये तो आ जाएगा सिक्स एक्स आ जाएगा, प्लस के उस तरफ चला जाएंगे तो माइनस हो जाएंगे तो कितना आ जाएगा सिक्सटी आ जाएगा, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी दोस्तों टेन आ जाएगी। तो हमारी जो लेंथ है वो कितनी आ जाएगी दोस्तों दस आ जाएगी, और ब्रेथ कितनी आ जाएगी दोस्तों चौदह आ जाएगी। तो ये हमारा आंसर होना था, समझ आया कि नहीं आया। अब देखो अगर ऑप्शन में ऐसे होता, जैसे मैं दे देता, देखो अब अगर ऑप्शन में एक होता दस और चौदह ऑप्शन में होता और आपके दिमाग में चल रहा होगा, अगर एक ऑप्शन होता नाइनटीन और थर्टीन, तो आप देखते कि अगर इसको बाय ऑप्शन भी करना होता तो आप देखते कि दस और चौदह इनका डिफरेंस चार तो ये आंसर होगा। पर आपने देखा दूसरा ऑप्शन भी यही फंस गया कि थर्टीन से नाइन इनका तो अंतर तो चार है, अब आंसर कौन सा होता। तो आपने क्या करना है कि इसको एक्स लेके नहीं सॉल्व करना है, यहीं से ऑप्शन से उठा लो कि पहला ऑप्शन आप मान लेते कि नौ और कितना दोस्तों, नौ और कितना दोस्तों चौदह तेरह मान लेते, क्लियर हो गया। तो नेचुरल इनका तीन तीन बढ़ा, तीन तीन बढ़ा, तो इसको तीन बढ़ा तो कितना हो जाएगा ये, तो तीन बढ़ा तो ये हो जाएगा बारह, तीन इसका बढ़ा तो कितना हो जाएगा सोलह, एग्री करते हो। तो इसका एरिया निकालना है आपको, थर्टीन नाइन जो कितना होता है एक सौ सत्रह, तो कितना आएगा दोस्तों एक सौ सत्रह, और बारह को इससे बारह छः कितना होता है बहत्तर, सात बारह के बारह तो एक सौ बानवे। तो इसका जो एरिया है वो ज़्यादा है इससे, तो कितना ज़्यादा है वो वो आपने जल्दी जल्दी क्रॉस चेक करना था, कितना आएगा फाइव, और एट से वन के कितना है सेवेंटी फाइव, तो इनका अंतर तो भाई सेवेंटी फाइव आया भाई, अंतर तो एट्टी वन आना चाहिए, तो ये ऑप्शन क्या हो गया गलत हो गया। वैसे उसको क्रॉस चेक कर लेते हैं, देखो दस है, दस और चौदह कितना हो गया एक सौ चालीस, और दस को ये बढ़ गए तो कितना हो गया तेरह, और चौदह में कितना सतारह, तो ये हो गया दोस्तों तेरह गुणा सतारह, और तेरह सत्ते कितने होते हैं इक्यानवे, कितने हो गए नौ, और तेरह कम तेरह, तेरह में नौ डाले कितने होते हैं दो सौ इक्कीस, तेरह में नौ डाले तो कितने होते हैं बाईस, हाँ बाईस होते तो दो सौ कितने आ गए दोस्तों दो सौ इक्कीस आ गए। अगर माइनस करूँ तो वन आ गया, बारह में आठ, तो इनका अंतर कितना आ गया दोस्तों एट्टी वन आ गया। तो मतलब मेरा option A is the right answer. तो मतलब पेपर जो क्रैक होता है थोड़ा स्मार्ट तरीके से क्रैक होते हैं, अगर इसको एक्स लेके सॉल्व करोगे तो भी आ जाएगा, थोड़ा स्मार्ट तरीके से सोचोगे तो भी आ जाएगा, बस आपने क्रॉस चेक ही करना है। अभी देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है a wire measuring 44 centimetre when bend into the circle with the radius. मतलब एक वायर है उसको अगर मैंने मोल्ड कर दिया तो इसका जो ये बाहर वाली जो वायर है वो कितने की है दोस्तों, वो है चौतालीस सेंटीमीटर है। तो इसका सर्कल बना लिया, तो इसकी त्रिज्या पूछ रहा है, इसकी जो रेडियस है, इसकी जो त्रिज्या है वो कितनी होगी। अगर इसकी त्रिज्या तो न्यूमेरिकल वैल्यू किसकी दी है दोस्तों, बाहर वाली, और बाहर वाला क्या होता है दोस्तों, आपको मैंने बताया सरकमफ्रेंस, मतलब परिधि भी बोल सकते हो आप, क्लियर हो गया। और जो आपको जो भी न्यूमेरिकल वैल्यू दी हो तो बस आपको वो परिधि का फार्मूला पता होना चाहिए, तो उसके साथ कंपैरिजन कर दो बस। अब मुझे पता कि सर्कल के जब भी परिधि, वृत्त का परिधि निकालते हैं वो होता है टू पाई आर होता है, तो टू पाई are किसके बराबर दिया फोर्टी फोर के। क्या मैं आर की वैल्यू निकाल सकता? हाँ बिल्कुल आराम से निकाल सकता। तो पाई की वैल्यू क्या होती है ट्वेंटी टू अपॉन क्या होता है दोस्तों सेवन मल्टीप्लाई बाई कितना हो गया दोस्तों आर कितना आ गया फोर्टी फोर आ गया। तो आर इधर ही रहा मेरा, फोर्टी फोर इधर आ गया, सेवन कहाँ चला गया ऊपर, और टू मल्टीप्लाई बाई ट्वेंटी टू कहाँ आ गया नीचे, और ये बाईस है तो सीधा कट गया, तो मेरा जो रेडियस है त्रिज्या है वो कितने आ गई दोस्तों सात आ गई। तो option D is the right answer. समझ आया कि नहीं? तो बड़ा ही आसान सवाल था दोस्तों, इसको ऐसे क्रैक करना था। अभी देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है if a parallelogram has an area of 180 square centimetre. अब पैरेललोग्राम क्या होता है दोस्तों, जिसकी आमने सामने भुजाएं क्या होती है दोस्तों, बराबर होती है ना, क्लियर हो गया। परंतु वो 90 डिग्री नहीं बनाते, ये ये वाला 90 डिग्री नहीं होता, ये डिफरेंट होता है, ठीक है। मैं इतना ही समझाना चाहूँगा, ठीक है। अगर 90 डिग्री होता है वो रेक्टेंगल हो जाता है ना, क्लियर हो गया, जो लेंथ इंटू ब्रेथ होती है। तो इसका जो एरिया वो कैसे निकालते हैं, तो ये बराबर होते नहीं है, तो नेचुरली यहाँ पर एक हाइट बनती है दोस्तों, एक हाइट बनती है और नीचे वाला क्या बन जाता है दोस्तों, एक बेस बन जाता है, क्लियर हो गया। तो इसका एरिया निकालना तो हाइट इंटू बेस होता है पैरेललोग्राम का, ठीक है, समांतर चतुर्भुज लिखा हुआ है, ठीक है, क्लियर हो गया। या इसको लाइन ऐसे खींच लो तो ये आपका हाइट बन गई, तो आपका बेस क्या बन जाएगा, नीचे वाला क्या बन जाएगा, बेस बन जाएगा। समझ आएगा कि नहीं आया। तो आपको क्या दिया, इसका एरिया क्षेत्रफल दिया हुआ है और इसका एक आपको बेस बेस की वैल्यू भी दी है, आधार की वैल्यू भी दी है, तो आपसे हाइट पूछ रहा है। तो नेचुरल न्यूमेरिकल वैल्यू किसकी दी है, एरिया क्षेत्रफल की। तो इसका जो एरिया निकालना हो, इसका जो क्षेत्रफल निकालना हो, तो क्षेत्रफल का फार्मूला क्या होता है, बस वो पता होना चाहिए। तो वो होता दोस्तों हाइट इंटू बेस होता। तो हाइट इंटू बेस किसके बराबर दे दिया, वो दे दिया आपके पास 128 के बराबर दे दिया। अब देखो बेस की वैल्यू भी कितनी, 16, तो ये क्या आ गया दोस्तों, हाइट आ गया, तो ये कितना आ गया दोस्तों, 128 आ गया। तो मल्टीप्लाई में तो 16 कहाँ चला जाएगा नीचे, तो 128 अपॉन सोलह, और 16 से काटा सोलह एक सौ अट्ठाईस, तो हाइट कितनी आ गई दोस्तों, 8 आ गई। तो option B is the right answer. समझ आएगा कि नहीं? तो इस क्वेश्चन को आपको ऐसे क्रैक करना था। अभी देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है a horse is tied up to a pole with a 28 metre long string. मतलब एक घोड़ा बांधा हुआ है, एक रस्सी के साथ बांधा हुआ है, ठीक है, क्लियर हो गया, एक रस्सी के साथ बांधा हुआ है। तो find the area, find the area where the horses can graze. अब बताया हुआ है कि जो घोड़ा है वो कितना कवर कर सकता है, तो वो घोड़ा कितना कवर कर सकता है, तो घोड़ा पूरा एक गोल चक्कर लगा सकता है कि नहीं लगा सकता है, एक पूरा गोल चक्कर लगा सकता है, है ना, एग्री करते हो कि नहीं करते हो। तो आपसे क्या पूछ रहा है, ये बीच वाला एरिया पूछ रहा है, तो घोड़ा कितना एरिया चर सकता है, है ना, एग्री करते हो कि नहीं करते हो। तो अब मुझे पता है कि हमसे क्या पूछ रहा है, सर्कल का एरिया पूछ रहा है, और एरिया का फार्मूला क्या होता है दोस्तों, वो होता है, मैं यहाँ थोड़ा साफ कर लेता हूँ, थोड़ा हो गया। तो इसका जो एरिया का फार्मूला था ये मिटा दिया। तो एरिया का जो फार्मूला होता है, एरिया का फार्मूला तब वो होता है दोस्तों पाई आर स्क्वायर होता है बस। अब आर तो दिया हुआ आपके पास, आपको क्या करना है, आपको वैल्यू पुट करनी है। तो twenty two upon seven multiply कितना आ गया दोस्तों, 28 मल्टीप्लाई बाई कितना आ गया, 28 आ गया। 7 से काटा गया कितना आ गया 4, तो कितना आ गया दोस्तों फोर्टी, एट्टी एट मल्टीप्लाई कितना आ गया दोस्तों, 28 आ गया, 8 आ गया। अब मुझे क्या करना दोस्तों, मल्टीप्लाई करना है, मल्टीप्लाई करना है, और इसको 8 से मल्टी एट एट या सिक्सटी फोर, सिक्स एट टू या सिक्सटीन, कितना आ गया दोस्तों 22 आ गया, तो कितना आ गया दोस्तों 224 आ गया। और दोनों को मल्टीप्लाई किए तो चौबीस छः चार कितना आ गया, 2 आ गया। तो मतलब सामने दिख रहा है इसका जो आंसर आ गया वो आ गया दोस्तों चौबीस चौंसठ आ गया, इसका क्षेत्रफल आ गया, एरिया आ गया। समझ आया कि नहीं? तो इस क्वेश्चन को आपको ऐसे क्रैक करना था। तो आज के दिन का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, लास्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है। तो लास्ट क्वेश्चन बोल रहा है कि value of the sine 45 degree. तो डिग्री के वैल्यू पूछ रहा है, तो मैंने ट्रिग्नोमेट्री का चैप्टर करवाया वो तो आपको बस वैल्यू ही पता होनी चाहिए। वो कैसे निकालते हैं जल्दी जल्दी मैं बता देता हूँ। जीरो वन टू, वैसे वहाँ मैंने डिटेल में समझाया हुआ है, इसके अलग से चैप्टर बनाया हुआ है। तो आपने ऐसे फोर फोर से क्या कर दो दोस्तों, डिवाइड कर दो, और ये आपको पता है जीरो डिग्री, ये कितना दोस्तों थर्टी डिग्री, ये कितना फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव डिग्री पूछ रहा है, तो बस आगे तो जाना नहीं है, हमसे यही पूछ रहा है। तो अब ये 45 डिग्री वाले को सॉल्व करते हो, पहली वैल्यू तो मुझे पता है साइन ही आ जाता है, तो ये जो वैल्यू आ जाएगी टू से काटा वन बाई टू, वन का अंडर रूट कितना आ गया दोस्तों, वन आ गया, टू का कितना, तो हमारा जो आंसर आ गया one upon under root two आ गया। तो option A is the right answer. समझ आया कि नहीं आया? परंतु 2019 या 2018 में दिसंबर में जो पेपर हुआ था, यहाँ पर बी आर ओ अपना पालमपुर और चंबा, कांगड़ा चंबा में जो रैली हुई थी, उसमें जो क्वेश्चन आया था एक, तो उसमें जो क्वेश्चन पूछा गया था उसमें आपसे पूछी गई था टेन थर्टी की वैल्यू पूछी थी। तो वैसे टेन थर्टी की जो वैल्यू होती है मैं जल्दी जल्दी one upon under root three होती है ना, क्लियर हो गया। तो हमारा आंसर तो ये होना था, ऑप्शन में ये आंसर था ही नहीं। ऑप्शन में जो आंसर था वो था three upon under root, sorry option में जो आंसर था under root three upon three, ये ऑप्शन में आंसर था। तो हमारा ये आंसर होना था। ये कैसे आया दोस्तों, नीचे क्या होता है दोस्तों, अब मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना चाहूँगा, नीचे क्या होता है अंडर रूट अच्छा नहीं लगता ऐसे समझ लो, तो इसको ना सॉल्व कर देते हैं। तो पूरा प्रॉपर इसको सॉल्व करना, तो under root two upon under root two ऐसे लिखो, और टू अंडर रूट इसको मल्टीप्लाई किया तो अंडर रूट दोनों अंडर रूट आ जाए तो इसको हम डायरेक्ट टू लिख सकते हैं। तो हमारा जो आंसर है ये भी सही है और one upon under root two भी सही है, समझ आएगी नहीं। तो ऑप्शन में आपका ये आंसर भी हो सकता है और ये भी हो सकता है, ये आपको समझना वहाँ पर अगर ऐसे पूछ लेता है, ठीक है। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करना ना भूलना, ताकि आने वाले नोटिफिकेशन को आप मिस ना कर सकें। जय माता दी।